नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Chandan Poddar और आज मैं आप लोगों के साथ बात करूंगा जो National Institutional Ranking Framework that is NIRF 2021 release हुआ है। ये बेसिकली क्या है, इसके अंदर जो भी हिंदुस्तान के एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी रैंकिंग की जाती है और जो रैंकिंग है उसके बेसिस पे डिसाइड होता है कि कौन टॉप पर है, कौन रनर अप है, कौन थर्ड पोजीशन पे एंड सो ऑन। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि देश की यूनिवर्सिटीज़ का क्या हाल है। तो अगर आप बात करें 2021 के अंदर जो देश की सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी बनी है that is the IISc, that is Indian Institute of Science, जो कि कर्नाटका के अंदर है। 2020 में भी ये नंबर वन पे थी और 2019 में भी ये नंबर वन पे रही। नंबर टू पे रहा है JNU, that is Jawaharlal Nehru University, जो कि पिछले लगातार तीन सालों से नंबर टू की पोजीशन पे है। नंबर तीन पर है BHU Banaras Hindu university, जो कि लगातार पिछले तीन सालों से नंबर तीन की पोजीशन पर है। फिर कैलकाटा यूनिवर्सिटी जो अपनी पोजीशन को एनहांस कर रही है, 2019 में पाँच पे थे, फिर पिछली सात पे, अब ये चार पे आ गई है। और उसके बाद अमृता विश्वा विद्यापीठम जो कि नंबर फाइव पर है। अगर आप देखें दिल्ली यूनिवर्सिटी दूर दूर तक, मुंबई यूनिवर्सिटी इस लिस्ट में कहीं पर भी दूर दूर तक नहीं है। टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ आज के टाइम पे जो इंडिया में है। लेकिन मेरे को थोड़ा सा ना इसमें ये समझ में नहीं आता कि लास्ट ईयर पढ़ाई तो हुई नहीं, कॉलेजेस खुले नहीं, क्या इनका क्राइटेरिया रहा, उसके बारे में कोई ऐसा डिटेल नहीं है। लेकिन ठीक है, अभी जो गवर्नमेंट की जो रिलीज़ हुआ है उसके हिसाब से जो देश की पांच टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं वो ये हैं। इसके बाद बात करते हैं मैनेजमेंट की। तो मैनेजमेंट के जो टॉप इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें सबसे पहले IIM Ahemdabad. अब ये सारे गुजराती ही देश ही चला रहे हैं, मोदी जी देख लीजिए, हमारे अंबानी जी देख लीजिए, अडानी जी देख लीजिए। IIM Ahmedabad को तो नंबर वन रहना ही है। IIM Bangalore number two, IIM Calcutta number three, consistently number three, IIM Kozhikode जो कि नंबर फोर पर, और IIM Delhi तो कि नंबर फाइव पर। तो ये हमारे मैनेजमेंट्स का इसके अंदर अगर देखा जाए तो अगेन दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो FMS है वो अपनी पोजीशन जो है नहीं बना पा रहा है। इसके बाद इंजीनियरिंग की बात करें तो IIT Madras non stop number one पे, Next आईआईटी दिल्ली जिसने कोविड में बहुत अच्छा रोल प्ले किया, काफ़ी चीज़ें डेवलपमेंट की, गवर्नमेंट को बहुत सपोर्ट किया, अच्छे अच्छे रिसर्च किए। आईआईटी बॉम्बे नंबर तीन पे, IIT Kanpur at number four and IIT Kharagpur at number five. तो ये इंजीनियरिंग का हाल। तो अगर आप ये देखें यहाँ तक इसके बेसिस पर अगर अगर हम Overall Ranking जो एक निकल के, Overall Ranking is basically ये तो क्या एक स्पेसिफिक कैटेगरी में इंजीनियरिंग हो गया, मैनेजमेंट हो गया, यूनिवर्सिटी हो गया, एक Overall Ranking डिसाइड की जाती है। उसमें जो है IIT Madras जो है देश का सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूशन है पढ़ाई के लिए। नंबर टू पे है IISc, that is Indian Institute of Science. Number तीन पे है आईआईटी बॉम्बे, फिर आईआईटी दिल्ली और आईआईटी कानपुर। मतलब इसको देख के लग रहा है कि भैया जो साइंस वाले हैं वही ज़्यादा अच्छी पढ़ाई करवा रहे हैं, मैनेजमेंट वाले तो मतलब आप देख रहे हो Overall Ranking के अंदर कोई भी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट जो है कोई अपनी पोजीशन नहीं बना पाया है।
कॉलेजेस की अगर बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ के अंदर नहीं है कहीं पर भी, लेकिन कॉलेजेस की अगर आप बात करें तो Miranda House College दिल्ली का नंबर वन पे लगातार तीसरे साल गर्ल्स कॉलेज है, बहुत अच्छा कॉलेज है। खैर मेरे घर से बहुत थोड़े से डिस्टेंस पर है, काफ़ी डिसिप्लिन्ड कॉलेज है। वो मुझे इसलिए पता है क्योंकि मेरी सिस्टर खुद इसी कॉलेज से पढ़ी है। Next to Lady Shri Ram, Lady Shri Ram number two पे देख के मुझे थोड़ा सा लग रहा है क्योंकि लास्ट ईयर अगर आपने केस सुना होगा तो यहाँ पर एक गर्ल ने जो कि बहुत टैलेंटेड थी उसने सुसाइड कर लिया था क्योंकि उसको ज़बरदस्ती फोर्स किया गया था कि आप हॉस्टल खाली करें, कुछ इस तरह की न्यूज़ अगर आपको याद हो, पता नहीं वो क्राइटेरिया में लेते हैं नहीं लेते हैं उसको। फिर लोयोला कॉलेज जो कि साउथ इंडिया बेस्ड है नंबर तीन पे, सेंट जेवियर्स कॉलेज नंबर फोर पे, और रामाकृष्णा मिशन विद्या मंदिर हावड़ा का नंबर पाँच पे। तो ये कॉलेजेस की बात है, it's not about specifically about any university. तो दो दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है वो कहीं पर भी अपना स्टैंड नहीं बना पाई है, लेकिन यस उसके कॉलेजेस जो हैं वो कहीं ना कहीं दो कॉलेजेस टॉप टू पोजीशन को मेंटेन कर पा रहे हैं। तो ये जो है हमें जानकारी होनी चाहिए एटलीस्ट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की कि कौन सा हिंदुस्तान के अंदर चल रहा है। लेकिन अगर मैं आपको ग्लोबल रैंकिंग की बात करूं तो आ, इंडिया का जो कोई भी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, कोई भी मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट टॉप 200 टॉप 300 तक कहीं पर भी कोई भी स्टैंड अप नहीं करता है। और ये जो है National Institutional Rankings Framework 2021 था, तो ये आप पीपीटी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। कैसा लगा कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए। जय श्री श्याम।